नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका काना कंपिटिशन क्लासेज के यूट्यूब चैनल काना क्लासेज मालबुल इस टॉपिक के अंतरगत राजस्थान के त्योहारों में हम बात करेंगे राजस्थान के त्योहारों की जो की प्रमुक रूप से तीन धर्मों के त्योहार है हिंदुओं के इसाईयों के और मुसल्मानों के सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदुओं के त्योहारों की इन से पहले में आपको एक कहानी सुनाता हूं के साथ हम श्टार्ट करते हैं। एक बार एक अंग्रेज भारत गून ने आया तो इसने एक राजस्थान की लड़के से पूँच लिया गुशा तुम्हार यहां कितने त्योहां रही है तो लड़के ने कहा हो जिया रोज त्योहां वानकें इस पॉसीबर तुम्हारा गुड़ी पड़वा भाई दूज आखा तीज गनेश चोथ नाग पंच मी उब छट सित्रा सत्मी जरम अश्ट मी राम नौमी तेजा दस्मी जूला ग्यारस बच बारस रूप तेरस धन तेरस रूप चतुर प्रशी और मावस्य की दिवाली पुरुणिमा की खोली लगब लगब अपने बात करें मि अपने केलेंडर से अपने कलेंडर हैं नियुक्त मुक्ख्य रूपसे हैं इसाइयों का है ग्रेगरियंक के और जुंधर है? इसे मसी के जनम से 78 वर्स बाद आप यह समझें के जनम से प्रारंब हो गया इस जगह इसा मसी का जनम हो गया उसके बाद यह आगे की तीथी आगई और यह पीछे के वर्स आगए यानि ये एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच इसा मसी के जनम के बाद को हम लिखेंगे इसी सन और इसा मसी के जनम से पूरू को हम लिखेंगे इसा पूरू इधर का जो इसा मसी के जनम से पहले जो सन है वो उल्टे चलेंगे यानि कुई भी घटना करम हुआ कभ हुआ साथ पांच को हुआ और दो को खतम हुआ और इसा मसी के जनम के बाद हम चुलेंगे कि एक को घटना प्रारंग हुई और तीन को खतम हुई इसा मसी के जनम के बाद इस्वी सन और इसा मसी के जनम से पहले इसा पूर तो सक संवत प् अमकर में ईसा मसिख के जनंब दहर्स पहले आनि सप्तावण इसा पूर और गुप्त समयत Nahす चंद्ल कुन-चला जाए था उसकी तेनसी तिंजीर भर्वह हैं जैंट भुखdoor से अपने चाहिए आप इस्लामी केलेंडर लेंडर लेलों आते हैं आपने महिनों की बात करें महिने आते हैं अपने इनको सिधा देशी तरीके से याद कर लेना अब महीने जो होते हैं वो महीने तीस दिन के होते हैं कि इव्रेज तीस दिन है से तीस दिनों में महीने अपने ब्राइद है वो दो पक्सों में डिवाइद है इता है वह निविया एक आता है क्रश्न पक्स है क्रश्न इत रहर एक आता है precaeleri ॐ-स क्रश्न ओंत रहुक्स त्रस्टतरिए चांदनी राज़स्तानिक यह उस Raf ذta के लिए उसका सूधी सो छोई कि इस मिपकराविन होते हैं महिने का मध्य का डिल बीच का तिति ऩी चलेगी सद्धूर भाद candleवा दिन दिन आएगा क्रश्नफक्स का पंद्रमा दिन कहलएगा मा वस्या क्रश्कन्य और पंदर्वा दिर जानी महिने मध्य को बीच दिर कहला और लेगा पूर्य मैं महिन को 12 महिने सा तो सबसे पहले हैं कि यह I'm कि प्रारूंब होता है चेट्र क्रश्कन एकम कूरे ओर चेत्तर से पहले यानि साल का अंतिम महिना कोंसा आता है फाल और महिना है है जंदतिन महिना फाल पूर्णी माख को यानि फाल ओन के अंतिम जिन तुवार मनाया жд Ref fresh निद्युलदी कब मना जाएगी चेट्र क्रश्न एक अपल इस दिन मना जाएगी दुलदी चेत्त्रक्रश्न एकम के एक दिन दॉद्य दूलन्दी को इस दिन की बताऊं लठ्थ मार होली एक होली खेली जाती है लठ्थ मार होली लट्थ मार होली और यह प्रसिद्ध है करोली एक होली के लिए पत्थर मार होली पत्थर मार होली और यह प्रसिद्ध है बाढ़ में दो इक खास बात है इस दिन दुलंदी मराई जाएगी लट्थ मार होली करोली पत्थर मार होली बाढ़ में अब सीधा आजाओ क्रश्न पक्स में ही चेत्र क्रश्न अश्टनी चेत्र क्रश्न अश्टनी और इस दिन से गणगोर पुजन भी प्रारम बोजाएगा जनक्र इस दिन मनाते हैं बाश्योडा वाश्योडा यह तंधा खोजन अखें करेंगे चेत्र क्रश्न अस्टमी कर वाश्योडा मतलब इस दिन थंडा वोजन करते हैं इसलिए इसको कहा विया है बाश्योडा सीटला अस्टमी सीटला मता की पूजा की जाती है कि यह कॉःत्रम पक्षण के में त्योहार है उसके वाद है रोशुक्ल पक्षण चेत्र सुक्ल एकम और इस दिन प्रारम होता है हिंदू नव वर्स यहां पर ध्यान यह देना है कि अब्रारम हो गया इस कि लेकिन कि यह कारा फक्सं को असुदू माना गया है इसलिए हापन नौ्वर्स कर भुनाईंगे कि तो चेत्र सुक्ल एकम को मने दलता है हिंदू नौ वर्स में इस धिन प्रारम होते हैं नवरात्र नवरात्र साल में चार आते हैं, दो गुपता आते हैं, ये दो में नवरात्र आते हैं, एक चेत्र में, एक आस्मिन में, ये जो नवरात्र हैं, ये बसंतिय नवरात्र हैं, और जो आस्मिन में आते हैं, वो सार्विय नवरात्र हैं, बसंतिय या छोटे नवरात्र, बसंतिय इस दिन मनाया जाता है इस दिन मनाया जाता है और फिर आता है चेत्र सुक्ले तर्थिया इस दिन मनाया जाती है और पूजन का प्रारण हुआ दुलंडी पंदरा और ये तिन दिन अठारा दिन इस दिन मनाया जाती है और जार्जर स्थान में फर्वादिक गीतों वाला त्योहार गंगोर की सवारी वहां की पसिद्ध है जैपुर की सवारी जैपुर की पसिद्ध है गुलाबी गंगोर नाथ दुआरा रात समाद गुलाबी गंगोर नाथ दुआरा जहां स्री नाथ जी का मंदिर है राज समाद टेट्र सूपलय तर्तिया गंगोर गुलाबी गंगोर नाथ दुआरा रात समन्माद की पसिद्ध शर्वादीक गीतों वाला त्योहार और जैपुर की सवारी परसिद्र है इसमार तो कORONA की मेरी से निकल नेताई जैपुर की गनगोर की सवारी परसिद्र है एक गणगोर और है बिना ईसर की गनगोर एक खर परसिद है जेसल में जेसल में बिना इसर की गंगोर इस दिन नहीं मनाई जाती है इसके ज़श्ट अगले दिन यह जैनि चेत्र सुपले चेत्र सुपले को पाएं चोथ को मनाई जाती है बिना इसर की गंगोर इसा कहा जाता है कि एक बार गंगोर की जब सवारी निकल रही थी और विका मेर ने आक्रमन कर दिया जेसल मेर आक्रमन करके उस सवारी में से इसर को ले गए इसर यानि कि संकर भगवान को और तब से जैसल मेर में अगले दिन चेत्र सुक्ले चतुर्थी को मनाई जाती है बिना इसर की गणबोर क्योंकि इसर तो लेगे विकानेर वाड़े उसके बाद आती है चेत्र सुक्ले कि नवभी और इस दिन त्योहां राता है राम नवमी भी राम्मि के नवमि राम नवमी के जनोठ दिन जनम होता राम जी का जनम कब हुआ तरह फुन जाल मिस्थान नविस्थान का है 11 सी घिल शरीव कि किनारे हुआ इस दिन और और नदीमे नाना पवित्र माना गया है किस नदीमे नाना पवित्र माना गया है कि राम नव्मी को और फिर आता है चेत्र का अंतिन दिन चेत्र पूरणीमा और इस दिन आता है हनुमान जनम जनम और सब्सक्त भ्यांग रखना हनुमान जयंती नहीं है जयंती उणकी मनाई जाती है जो मर चुकी हैं किसती मनाया जाता है हनुमान जनम्य और सब्सक्त भष्याज